ज्यानियग्य में आपका स्वागत है। ज्यानियग्य की नई वीडियोस की जानकारी के लिए वीडियो के नाम के नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन की सहता से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें और उसे अने लोगों के साथ शेयर करें Windows 10 के इस अध्याय में आप सीखेंगे Start Menu में Folder Add करना जब भे हम Start Button पर क्लिक करते हैं हमें कुछ Folders हमेशा यहाँ पर नजर आते हैं जैसे कि यहाँ File Explorer Settings के Folder दिखाई दे रहे हैं आप इने यहीं से Open कर सकते हैं यदि हमें Documents, Downloads, आदी Folders की बार-बार जरुद पढ़ती हैं तो हम उन्हें भी यहाँ पर Add कर सकते हैं जैसे कि हम उन्हें शीगरता से Open कर सकें आईए देखते हैं कि इन Folders को हम किस तरह से Add कर सकते हैं उसके लिए Desktop पर कहीं भी खाली जगर पर Right क्लिक करें अब Personalize पर जाएं यहाँ पर Left Side में सबसे आखिरी Option है Start इस पर क्लिक करें इसमें यहाँ पर पहला Option है Show More Tiles अभी अगर हम Start बटन पर क्लिक करके देखें तो यह देखिए Tiles वाला जो Portion है यह पूरा Packed है इसमें अभी और Tiles Add करने के लिए जगह दिखने ही रही है पर अगर हम और Tiles Add करना चाहते हैं तो हम इस Option को On कर देंगे इसके On करते ही यह यहाँ पर और Tiles के लिए जगह हो गई है यदि हम चाहते हैं कि किसी भी एप के Suggestions Occasionally Start Menu में Show हो तो इस Option को On करें पर ध्यान रखें कि सिस्टम में Net Connect होना चाहिए फिलहाल हम इसे Off रहने दे रहे हैं यहाँ पर Show Most Used Apps का Option On है मतलब सबसे ज्यादा काम में आने वाली Apps हमें Start Menu में दिखाई देती रहती हैं यहाँ पर Recently Added Apps वाला जो Option है वो भी On है तो यह Recently Added Apps भी Start Menu में दिखाता है अभी यहाँ पर चुकि हमने कोई एप Recently Add नहीं किये इसलिए वो यहाँ पर दिखाई दे नहीं रही है इसके बाद Option है Use Start Full Screen इसे हमने Off करके रखा है अगर हम इसे On करेंगे तो पूरी Screen पर Start Menu नजर आएगा यह जैसे हमने इसको On किया अब हम Start Menu उपन करके दिखते हैं यह दिखिए यह पूरी Screen पर आ गया है Skip की दबा करके हम Screen से बाहर आ गए इसको हम वापस Off कर रहे हैं अगर किसी Recently Open हुए एप के साथ Jump List भी Show करना हो तो हम इस अगले Option को On रहने देंगे अगर यह On है तो यह यहाँ पर Show Jump List का Option दिखाएगा अगर हम इसको Off कर देंगे तो यह Option चला जाएगा यह देखिए इस Option को Off कर देने पर यहाँ से वो Arrows चले गए हैं यानि Jump List वाला Option चला गया है अब हम Choose Which Folders Appear on Start पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करते ही हमें कुछ Folders दिखाई देंगे इनमें से हमें जो भी Folders Start Menu में चाहिए हम उन्हें On कर देंगे मान लिजे हमें Downloads Folder और Pictures Start Menu में चाहिए तो हम इन्हें On कर देते हैं अब हम Start Menu में जाकर चेक करते हैं यह देखिए हमारे चुने गए दो Folders Downloads और Pictures यहां पर दिखाई दे रहे हैं तो इस तरह से जो भी Folders आपको Start Menu में चाहिए वो आप यहां से On करके Add कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो Folders हटा भी सकते हैं यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो YouTube पर इसे Like करें अन्य लोगों के साथ Share करें और नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें इस विशे से संबंधित हमारी अन्य वीडियो देखने के लिए नीचे दी गई Link पर क्लिक करें